Hi guys, welcome to creating wealth. तो आज के जो रिजल्ट्स आ रहे हैं जिन कंपनीज़ के, उनमें अच्छे रिजल्ट बहुत ही बड़ी मुश्किल से जो है दिख रहे हैं, क्योंकि जो भी रिजल्ट पोस्ट किए जा रहे हैं लगभग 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 जो है सबके रिजल्ट कहीं ना कहीं जो है ख़राब से ही देखने को मिल रहे हैं। तो यहाँ पे कुछ अच्छे रिजल्ट और किन के जो है कुछ ख़राब रिजल्ट आए हैं, मैं थोड़ा सा आपको जो है ये नटशेल में जो है समझाने की कोशिश करूँगा। ये जो है मैंने शीट एक रेडी की है, तो इसमें बेसिकली होगा क्या कि आपको जो है एक एक ही सिनेरियो में जो है आपको सारे के सारे जो है रिजल्ट्स दिख जाएंगे। कंपैरिजन भी हो जाता है इसमें, क्योंकि यहाँ पे इबिटदा मार्जिन भी दे रखा है, डिफरेंस भी दे रखा है कि कितना जो है परसेंटेज जो है ग्रोथ आई है, वो सारी चीज़ें। और जो फिगर्स आप देख रहे हैं जहाँ पे जो एक्चुअल फिगर्स जो लिख रहा है वो कहीं ना कहीं जो है हमने उनके रिजल्ट से उठाई हैं, कंपनीज़ के रिजल्ट से जो है उठाई हैं। और ये सारी की सारी फिगर्स जो हैं वो सारी करोड़्स के अंदर हैं। डिफरेंस में जो आप देख रहे हैं वो परसेंटेज के अंदर है, इबिटदा मार्जिन जो आप देख रहे हैं वो भी परसेंट के अंदर है, वो भी परसेंट में। आ, आगे देखेंगे तो फिर डिविडेंट वाला कॉलम है, फिर बोनस वाला कॉलम है, फिर कोई इंपॉर्टेंट अपडेट है तो उसका कॉलम है। तो यहाँ पर अगर बात करें, सबसे पहला रिजल्ट जो है वो आप देख रहे हैं पॉलीकैब इंडस्ट्री। पॉलीकैब इंडस्ट्री का अगर आप रिजल्ट देखेंगे तो इनकम में ग्रोथ बढ़िया देखने को मिल रही है, चाहे क्वार्टरली लेवल, ईयरली लेवल, चाहे ईयर एंडेड लेवल पे देखो बेटर रिजल्ट है। प्रॉफिटेबिलिटी की अगर बात करें तो प्रॉफिटेबिलिटी में भी जो है शानदार इन शानदार जो है बढ़त देखने को मिल रही है। लेकिन ईयर एंडेड अगर आप देखेंगे तो प्रॉफिट जो है बिल्कुल शून्य होता हुआ दिख रहा है, आपको दिखेगा जीरो जो है प्रॉफिट होता हुआ दिख रहा है। इबिटदा की अगर बात करें तो इबिटदा अगर आप देखेंगे तो कहीं ना कहीं इबिटदा के अंदर परफॉर्मेंस अच्छी आती हुई दिख रही है। अब मार्जिन वाले कॉलम पे चलो आप देखेंगे बारह, ग्यारह, पंद्रह, फिर ग्यारह, फिर चौदह। तो यहाँ पे अगर बात करें क्वार्टरली के हिसाब से देखेंगे आप तो यहाँ पे मार्जिन इनके रह गए हैं, इस वाले जो है क्वार्टर के अंदर मार्जिन आए हैं बारह, पिछली साल जो है क्वार्टर के अंदर जो है मार्जिन थे पंद्रह के, तो वही चौदह चौदह के आसपास का जो है मार्जिन था मार्च क्वार्टर ईयर एंडेड में, प्रीवियस ही मार्च ट्वेंटी वन के अंदर, मतलब एफ वाई ट्वेंटी वन के अंदर। और जो मार्जिन अब रह गए हैं ग्यारह के, लेकिन तब भी देखेंगे तो कोई ज़्यादा खास जो है मार्जिन के अंदर गिरावट नहीं है, हालांकि दो तीन परसेंट की है, लेकिन तब भी कहीं ना कहीं सस्टेन कर रही है टेन के ऊपर। चौदह रुपये का इस बार डिविडेंड भी दिया है। सेरा सैनिटरी की अगर बात करें तो आप देखेंगे डिफरेंस के अंदर एक ही कॉलम आपको जो है नेगेटिव दिखेगा, इनकम वाला। इनकम थोड़ी सी डाउन गई है, वैसे देखेंगे तो ओवरऑल रिजल्ट बढ़िया देखने को मिल रहे हैं। मार्जिन भी देखेंगे तो कहीं ना कहीं इंक्रीज होते हुए दिख रहे हैं। पैंतीस रुपये का इस बार डिविडेंड भी दिया है। Ndr Auto Components की अगर बात करें, ओवरऑल रिजल्ट इनके सारे परफेक्ट हैं। आप देख सकते हैं डिफरेंस वाले कॉलम के अंदर हर जगह पे जो है आपको दिखेगी ग्रोथ। और मार्जिन भी अगर देखेंगे तो इनके भी मार्जिन करीब करीब जो है दस ग्यारह परसेंट के आसपास के आ रहे हैं। यहाँ पे अगर बात करें अजंता फार्मा की, तो आप देखेंगे कहीं ना कहीं रिजल्ट कोई ख़ास नहीं देखने को मिल रहे हैं। अगर देखा जाए फार्मा सेक्टर की ये कंपनी, आप देख सकते हैं क्वार्टर के इस क्वार्टर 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 के हिसाब से देखेंगे तो प्रॉफिट डाउन है, इनकम थोड़ी सी अप है, एबिटदा भी डाउन है। ईयर ऑन ईयर के हिसाब से देखेंगे तो इनकम में ही बस थोड़ा सा अपसाइड देखने को मिल रही है, प्रॉफिट और एबिटदा इसमें भी डाउन है। और यहाँ पे अगर देखें ईयर एंडेड के हिसाब से तो हर चीज़ जो है अप देखने को मिल रही है। तो यहाँ पे अगर बात करें कि लेकिन इनकी इबिटदा मार्जिन देखेंगे तो इबिटदा मार्जिन लेकिन तब भी जो है कहीं ना कहीं एक सस्टेन करने की कोशिश कर रहे हैं। अब यहाँ पे बात करें Avadh Sugar की, Avadh Sugar का आप देखेंगे ईयर ऑन ईयर वाला डिफरेंस के कॉलम में आप देखो ईयर ऑन ईयर हर पैरामीटर पे income, profit and EBITDA negative देखने को मिल रहा है। मतलब प्रीवियस ईयर में इस क्वार्टर के अंदर बढ़िया परफॉर्मेंस थी, वहाँ से कहीं ना कहीं डिक्लाइन देखने को मिल रहा है, क्योंकि ये शुगर सेक्टर वाली जो कंपनीज होती हैं वो क्वार्टर क्वार्टर लेवल पे जो है ज़्यादा बेटर वे में जो है समझी जा सकती हैं, क्योंकि शुगर केन प्रोडक्शन हर साल हर क्वार्टर के अंदर तो होता नहीं है, तो उनका एक सिनेरियो है। तो वहाँ से देखेंगे तो नेगेटिव जो है देखने को मिल रहा है। और यहाँ पर अगर मार्जिन की अगर बात करें तो ग्यारह के आसपास के हैं इनके, करीब दस ग्यारह के आसपास के। Welspun India, Welspun India का अगर रिजल्ट आप देखेंगे क्वार्टर क्वार्टर के हिसाब से हर जगह नेगेटिव दिखेगा, गहरा इम्पैक्ट आया है। और ये इम्पैक्ट इस वजह से जो है कहीं ना कहीं आता हुआ दिखा है क्योंकि जो एक इनकी जो लॉजिस्टिक कॉस्ट है वो बढ़ती हुई दिखी है, एक्सपोर्ट जो है कहीं ना कहीं जो है प्रॉब्लम में आता हुआ दिखा है, तो उस वजह से कहीं ना कहीं जो है प्रॉब्लम हुई है इस बार। ईयर ऑन ईयर लेवल पर भी देखेंगे क्वार्टर एंडेड के हिसाब से वहाँ भी कोई खास परफॉर्मेंस नहीं है, नेगेटिव ही जाती हुई दिखी है। इसलिए चार्ट भी जो है, स्टॉक भी जो है बहुत अच्छा खासा ब्रेक हो चुका है। लेकिन आप ईयर एंडेड के हिसाब से देखेंगे तो इबिटदा जीरो दिखेगा, इनकम और प्रॉफिट जो है, इनकम सत्ताईस परसेंट ग्रो करी है, प्रॉफिट टेन परसेंट। मार्जिन देखेंगे तो मार्जिन में भी एक अच्छा खासा डिक्लाइन है, उन्नीस से मार्जिन पंद्रह के रह चुके हैं। पंद्रह पैसे का इन्होंने जो है डिविडेंड भी दिया है। Avadh Sugar ने जो है दस रुपये का डिविडेंड दिया है, Ndr Auto ने जो है ढाई रुपये का डिविडेंड दिया है, सेरा सैनिटरी ने जो है पैंतीस रुपये का डिविडेंड दिया है। अब बात करेंगे कि वेंकीज के जो है कैसे रिजल्ट आते हुए दिखे हैं। तो वेंकीज के रिजल्ट आप देखेंगे क्वार्टर ऑन क्वार्टर के हिसाब से जो है बेटर रिजल्ट हैं, अच्छा जो है परफॉर्म करती हुई दिख रही है, दोबारा से जो है ग्रोथ आती हुई दिख रही है। लेकिन आप year on year quarter ended या year on year year ended देखेंगे तो रिजल्ट में कोई खास इंप्रूवमेंट देखने को नहीं मिल रही है, डिक्लाइन ही है। इनकम में इंप्रूवमेंट जो है ज़रूर है। और इनके मार्जिन आप देखो तो मार्जिन देखोगे आप इस क्वार्टर के अंदर सिंगल डिजिट में आ गए, आठ के मार्जिन रह गए, जो कि प्रीवियस ईयर में इस क्वार्टर के अंदर मार्जिन थे तेरह के।
और यहाँ पे अगर बात करें ईयर एंडेड के हिसाब से चौदह से जो है मार्जिन रह गए छः के, तेरह रुपये का डिविडेंड भी दिया है। तो रिजल्ट कोई खास नहीं है, बुरे रिजल्ट से ही जो है आते हुए दिख रहे हैं, लेकिन इस अब इम्प्रूवमेंट थोड़ा देखने को मिल रहा है। Stylam industry quarter on quarter, year on year, quarter ended देखोगे बस इनकम के अंदर हल्की फुल्की जो है ग्रोथ सी है, अदरवाइज कहीं कोई ग्रोथ नहीं है। लेकिन ईयर एंडेड के हिसाब से देखोगे तो रिजल्ट थोड़ा बेटर आपको देखने को मिलेगा। मार्जिन भी कहीं ना कहीं जो है सस्टेन करने की कोशिश कर रहे हैं। M R F की अगर बात करें, year ended year on year and quarter ended year on year अगर आप देखेंगे तो प्रॉफिट में अच्छा खासा डिक्लाइन है, फिफ्टी फिफ्टी परसेंट का प्रॉफिट के अंदर जो है डिक्लाइन देखने को मिल रहा है। इनकम में ग्रोथ दस परसेंट की और ईयर एंडेड देखोगे तो बीस परसेंट की ग्रोथ देखने को मिल रही है। एक सौ चौवालीस रुपये का इस बार जो है इन्होंने डिविडेंड भी दिया है। प्रेशर है, इन्फ्लेशन का प्रेशर देखने को मिल रहा है अच्छा खासा। रिजल्ट्स जो आप मैं आपको जो दिखा रहा हूँ, एशियन पेंट आप देखें क्वार्टर ऑन क्वार्टर के हिसाब से एशियन पेंट की फिगर्स जो है डिक्लाइन में देखने को मिल रही है। आप देख सकते हैं income, profit, EBITDA and year on year देखेंगे तो एक आपको इनकम के अंदर जो है कहीं ना कहीं ग्रोथ देखने को मिल रही है अच्छी, प्रॉफिट इबिटा में कोई खास ग्रोथ नहीं है। और अगर आप ईयर एंडेड के हिसाब से देखेंगे ईयर ऑन ईयर तो आपको थर्टी फोर परसेंट की ग्रोथ मिलेगी इनकम के अंदर, प्रॉफिट और इबिटा में डिक्लाइन देखने को मिलेगा। लेकिन अगर बात करते हैं कि इनके जो इबिटा मार्जिन है वो कैसे हैं, तो वो भी आप देखेंगे ईयर एंडेड में चौबीस परसेंट से अट्ठारह परसेंट के रह गए, मतलब मार्जिन पे भी जो इम्पैक्ट देखने को मिल रहा है। उन्नीस रुपये पंद्रह पैसे का इन्होंने जो है इस बार डिविडेंड भी दिया है। Orient Electric की अगर बात करें तो ये वाला क्वार्टर पिछले साल के क्वार्टर्स पे जो है भारी बिल्कुल नहीं पड़ पाया, डिक्लाइन देखने को मिल रहा है। आप देख सकते हैं इनकम के अंदर छः परसेंट का डिक्लाइन है, प्रॉफिट के अंदर तेईस परसेंट का डिक्लाइन है, इबिटा के अंदर सत्रह परसेंट का डिक्लाइन है। लेकिन क्वार्टर टू क्वार्टर देखेंगे तो वो तो बेटर जाएगी ही, क्योंकि वो तो दिसंबर एंडेड वाला क्वार्टर था, वो तो सर्दियों का रहता है, तो वहाँ से तो ग्रोथ आएगी, क्योंकि ये तो गर्मियों वाला क्वार्टर है, तो कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत तो एक अपसाइड आती है, तो उससे कोई मतलब नहीं है, ये भी सीजनेबल है। तो यहाँ पे जो डिक्लाइन आ रहा है वो कहीं ना कहीं ये देख रहा है, यहाँ पे ये जो है दिखा रहा है कि कहीं ना कहीं मार्केट में जो है वो उस तरी उस लेवल की जो है खरीदारी नहीं है जो कि दूसरे जो प्रीवियस वाले क्वार्टर को जो है एक कम्पीट कर सके। तो यहाँ पे लेकिन ईयर ऑन ईयर के हिसाब से देखेंगे आप तो इनकम में बीस परसेंट की ग्रोथ है, प्रॉफिट में छः परसेंट की ग्रोथ है, इबिटा में पाँच परसेंट की ग्रोथ है। मार्जिन देखेंगे वही दस ग्यारह के आसपास के हैं, ठीक है। एक सवा रुपये का इन्होंने जो है डिविडेंड भी दिया है। इन सारे रिजल्ट्स में अगर देखा जाए कि कौन सा रिजल्ट जो है बेटर आता हुआ दिखा है, तो मैं कहूँगा कहीं ना कहीं पॉलीकैब के रिजल्ट बेटर हैं और सेरा सैनिटरी के रिजल्ट जो है कहीं ना कहीं बेटर हैं और Ndr Auto Components के, और सारे के सारे इस समय पे स्ट्रगलिंग फेस में जो है कंपनीज जो है चल रही हैं। लेकिन आने वाले टाइम में पॉसिबिलिटी ये है कि जैसे जैसे जो है ये इन्फ्लेशन प्रेशर जो है हटता हुआ दिखेगा, इनके भी जो है रिजल्ट्स में, इनकी भी जो अर्निंग्स हैं उनमें इम्प्रूवमेंट होता हुआ दिखेगा। तो देखा ये जाए कि आपके पास में इनमें से अगर कोई भी स्टॉक है थोड़ा सा आप उसको जो है डीपली एक अपना माइन्यूटली जो है उसको चेक करें और उसको कहीं ना कहीं जो है एक बेटर वे में उसको जो है लेके चलें, मतलब उस पर नज़र बनाए रखें अपनी कि स्टॉक जो है ऐसा तो नहीं है कि बहुत ज़्यादा जो है नुकसान दे रहा है, या उसको थोड़ा सा आप जो है अपने वे में लेके चलें। रिजल्ट्स आपके सामने आ चुके हैं, क्या उनके अच्छा रिजल्ट्स आने से पहले ही स्टॉक अच्छे खासे गिर चुके भी हैं, तो वो सारे के सारे भाव इस समय डिस्काउंट पे हैं। जैसे रिजल्ट हैं उस तरीके के भाव भी जो है आपके सामने हैं। तो रिजल्ट को देख के स्टॉक्स को सेल करना बेटर नहीं रहेगा। कहीं ना कहीं आप जो है उनके चार्ट पैटर्न्स को देखो, उनके चार्ट पैटर्न्स को जो है एक बार देखो कि उनके अंदर कहाँ पे जो है आपको एक सपोर्ट जोन जो है देखने को मिल रहा है, कहाँ से जो है उनके अंदर रिवाइवल आ सकता है, तो उन चीज़ों पे जो है ज़्यादा ध्यान रखो। रिजल्ट्स ठीक है, रिजल्ट अपनी जगह पे है, लेकिन स्टॉक उससे पहले परफॉर्म कर देता है, मतलब टेक्निकल पहले जो है परफॉर्म कर देता है, फंडामेंटल बाद में आते रहते हैं। तो उस पर भी जो है बिल्कुल नज़र बनाए रखो, कहीं ऐसा ना हो कि रिजल्ट आप जो है ख़राब देख के स्टॉक को जो है आप कट कर दो। तो वो चीज़ें जो हैं फिर आपको जो है देखनी होंगी। तो यहाँ पे जो है मैंने लगभग लगभग दस ग्यारह कंपनीज़ के जो है रिजल्ट रखे हैं। आपको ये वीडियो कैसी लगी आप ज़रूर जो है मेरे को कमेंट करके बताएं, और thank you for watching this video.